प्रधान मंत्रीष्टी नरेंद्र मोधीजी इस पावन अवसर पर हमें सम्भोधित करें तेलंगाना प्रजलन दरीकी ना अभिनन्दनुलू तेलंगाना की गवर्नर तमिल साइस सौंदर राजन जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी नितिन गडकरी जी जी कुषन डेडी जी बाई संजय जी अन्य महानुभाव और तेलंगाना के मेरे भाई और बहनों हाल ही में तेलंगाना ने अपनी स्थापना के नव वर्ष फूरे किये हैं तेलंगाना राज भले ही नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगाना का कॉंटिबिशन यहां के लोगों का योगदान हमेशा बहुत बढ़ा रहा है तेलू को लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकोनोमिक पावर मना है तो उसमें भी तेलंगाना के लोगों के बड़ी भूमिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है दिख्षित भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगाना के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दस्षक में हमारे पांस एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर विशेश ध्यान दिया है इसी कड़ी में आतेलंगना की कनेक्टिविटी और मेनिफेक्टिरिंग से जुड़े छे हजार करोड रुपे के प्रोजेक्स कार्ट सलान्यास की आ गया है इन सभी प्रोजेक्स के लिए बैतेलंगना की जनता को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ साथियो नए लक्ष हो तो नए रास्ते भी बनाने पड़ते हैं भारत का तेजविकास पुराने इंफ्रास्टर के बल पर संभव नहीं था आने जाने में अगर जाना टाइम बेस्ट होगा लॉजिस्टिक्स अगर महेंगा होगा तो बिजनेस को भी नुक्सान होता है और लोगों को भी परिशानी होती है इसलिए ही हमारी सरकार पहले से कहीं अधीक स्पीड और स्केल पर काम कर रही है आज हर प्रकार के इंफ्रास्सटर के लिए पहले से कई गुना तेजी से काम हो रहा है आज पूरे देश में highway, expressway, economic corridor, industrial corridor एक जाल बीचा रहा है two lane के highway four lane में और four lane के highway six lane में बड़ले जा रहा है नव साल पहले जहां तेलंगणा का national highway network डाई हजार किलोमेटर का था आज ये बढ़कर पाँच हजार किलोमेटर हो चुका है आज तेलंगणा में पच्ची सो किलोमेटर की national highway परियोजना है निर्मान के अलग-अलग फेशिस में है भारत माला परियोजना के तहट जो दरजनों कोरिडोर्स देश में बन रहे हैं उनमें से अनेक तेलंगणा से होकर के गुजरते हैं हाइदराबाद इंदोर इकोनोमिक कोरिडोर सूरत चिन्नई इकोनोमिक कोरिडोर हाइदराबाद पणजी इकोनोमिक कोरिडोर हाइदराबाद विजागापटम इंटर कोरिडोर ऐसे कितने ही उदारण हमारे सामने है एक प्रकार्थे तेलंगना आज पडोस के इकोनोमिक सेंटर्स को जोड रहा है आर्थी गतिवितियों का हब बन रहा है साथियों आज नागपूर विजयवाड़ा कोरिडोर के मंचेरियल से वारंगल सेक्षन का भी सिलान्यास हुआ है ये तेलंगना को महराष्टर और आंदरप्रदेश से आध्विनिक कनेक्टिविटी देता है इससे मंचेरियल और वारंगल के बीच की दूरी बहुत कम हो जाएगी और ट्रैफिक जाम के समस्या भी कमी आएगी ये विशेश रुप से उनी एरियास से गुजरता है जहां विकास का भाव था जहां अमारे ट्राइबल कम्यूनिटी के बहन भाई बड़ी संख्या में रहते हैं ये कोरिडोर मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के विजन को भी मजबूती देगा करिम नगर वारंगल सेक्षन के फोर लेन में बदलने से हाइदराबाद वारंगल इंडर्स्टिविटी को रहा है यहां के टूरिजम को हो रहा है तेलनगना में जो अनेक हरिटेस सेंटर से आस्ता के स्थान है वहां आना जाना बहुर अधिक सुविदाजनक हो रहा है यहां जो अग्रिकल्चर से जुड़े उद्योग है करिम नगर की ग्रिनाइट इंडस्ट्री है उसे भी भारत सरकार के इन प्रयासों से मदद मिल रही है यानि किसान हो या फिर समिक, स्टूडेंट हो या प्रोफेशनल सभी को इसका लाफ हो रहा है इससे युवाओं को उनके घर के पास दि रोजगार के स्वरोजगार के नए अवसर भी मिल रहे है साथियों युवाओं के लिए रोजगार का एक और बड़ा माध्यम देश में मैनुफेक्टरिंग सेक्टर बन रहा है मेक इन इंडिया अभ्यान बन रहा है हमने देश में मैनुफेक्टरिंग को प्रोजेक्ट करने के लिए PLI योजरा शुरू किया है यहनि जो ज़्यादा मैनुफेक्टरिंग कर रहा है उसे भारत सरकार से विशेस मदद मिल रही है इसके तहट पचांच से ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट यहां तेलंगणा में लगे है आप जानते हैं कि भारत देश्वर्ष डिफेंस एक्सपोर्ट में नया रिकॉर्ड बनाया है भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट नव सबर्ष पहले एक हजार रुपिये से एक हजार करोड से भी कम था आज यह 16,000 करोड रुपिये पार कर चुका है इसका लाप हाइदराबास सिर्थ भारत डाइनमेक्स लिमिटेड को भी हो रहा है साथियों आज भारती रेल भी मैनुफेक्टरिंग के मामले में नए रिकॉर्ड नए पढ़ाव तैक कर रही है इन दिनों मेडिन इंडिया वंदे भारत ट्रेनों की बहुत चरत्या है बीते वर्षों में भारती रेल ने हजारों आदुनिक कोच और लोकोमेटिव बनाए है भारती रेलिवे के सकाय कल्प में अब काजी पेड़ भी मेकिन इंडिया की नई उर्जा के साथ जुणने जा रहा अब यहां हर मैने दर्जनों वैगन बनेंगे इस एक शेत्र में रोजगार के नए अवसर बनेंगे यहां के हर परिवार को किसे ना किसी रूप में लाब होगा यही तो सबका साथ सबका विकास है विकास के इस मंत्र पर तेलंगना को हमें आगे बढ़ाना है एक बार फिर आप सभी को इस अनेक प्रगतिशिल कायरकमों के लिए आयोजनों के लिए विकास के नई धारा के लिए मैं बहुत बदाई देता हूँ बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ धन्यवाद